हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें तो यस, इसी चैनल के ऊपर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हुआ था। अगर आपने उसको अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना, लिंक ऊपर आई बटन पर यहाँ पे दे दिया है। सो चले दोस्तों, फिलहाल तो अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों कल से वापस बाजार स्टार्ट होने यहाँ पे जा रहा है, ठीक है। सैटरडे संडे दो दिन की तो मैंडेटरी छुट्टी यहाँ पे रहती है। सो देखा गया तो आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है मार्केट को और बूस्ट करवा सकते हैं, या फिर ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाजार में थोड़ी सी यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मुनाफा वसूली ला सकते हैं। तो इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सारे हम लोग स्टेप बाय स्टेप कवर करने वाले हैं। पर उससे पहले आप सभी लोगों को पता है हम लोग दो इंपॉर्टेंट चीज़ों को चेक करते हैं। जैसे कि अगर सबसे पहले अगर हम लोग बात करें क्या बाज़ार पूरे पाँच दिन चलेगा, तो आप देख सकते हैं यस, बाज़ार पूरे पाँच दिन चलने वाला है। जो छुट्टी रहने वाली है पच्चीस दिसंबर की, वो अगले हफ्ते हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो पाँचों में से पाँचों दिन बाज़ार में हम लोग को ट्रेडिंग होते हुए देखने को मिलने वाली है। सेकंड पॉइंट की अगर हम लोग बात करेंगे तो कौन सी फॉर्मेलिटी हम लोग करते हैं, यस, बाज़ार का माहौल क्या बताता है। तो ये तो बच्चे बच्चे को पता है कि बाज़ार में माहौल क्या चल रहा है करके। पाँच दिन का डेटा अगर हम लोग चेक करेंगे तो मार्केट में लगभग लगभग सवा दो परसेंट के आसपास की तेज़ी नज़र आ रही है, पाँच सौ पॉइंट की तेज़ी nifty 50 में नज़र आ रही है। और महीने भर में अगर हम लोग देखेंगे, बाप रे बाप, महीने भर में लगभग लगभग पौने नौ परसेंट मार्केट चढ़ चुका है, ठीक है, सत्रह सौ पॉइंट। तो ये मार्केट की खासियत है दोस्तों, लिटरली मार्केट पीटता रहेगा, जो फॉर्मूला मैंने हमेशा आप लोगों को सिखाया है। ढाई सौ दिन अगर देखा गया, दो सौ तीस दिन आप पक जाओगे, हमेशा नेगेटिविटी नेगेटिविटी नेगेटिविटी, मार्केट ऐसा फ्लैट रहेगा, डाउन रहेगा, फ्लैट रहेगा, डाउन रहेगा। बट बीस दिन ऐसे रहते हैं, ढाई सौ में से दो सौ तीस फ्लैट डाउन, बट बीस दिन ऐसे रहते हैं जो कि बाजार को ऊपर लेके जाते हैं। एंड यही सिनेरियो फिलहाल हम लोग विटनेस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ओवरऑल बाजार का माहौल कैसा है, तो बहुत ही काफ़ी पॉजिटिव है। मार्केट को सिर्फ एक ही काम करना है, ठीक है, ऊपर ना जाए तो भी चलेगा, बट येस जो भी अभी कमाया है मार्केट ने उसको जितना हो सके डिफेंड करना है, ठीक है। डिफेंड करना है मतलब वही सपोर्ट लेवल्स को लेकर लेकर यहाँ पे क्या करना है, खुद को मेंटेन करने की कोशिश करनी है। यही मार्केट का सबसे बड़ा टारगेट हम लोग को देखने को मिलने वाला है। सो चलिए अभी अब हम लोग देख लेते हैं एक एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट। जैसे कि इस हफ्ते की बात करें तो यस, वापस अमेरिका के और कैमरा यहाँ पे जाने वाला है एंड उसके पीछे का रीज़न है GDP का डेटा। यस, GDP का डेटा के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो इक्कीस दिसंबर को हम लोग को पता चलेगा कि अमेरिका का GDP का डेटा कैसा निकल कर आता है करके, ठीक है। अ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये रहने वाली, मतलब हर एक कुछ ना कुछ तो इवेंट रहता है। तो उसमें इस हफ्ते की अगर हम लोग बात करें तो GDP का डेटा वाला जो इवेंट रहेगा थोड़ा बहुत हम लोग को फोकस में रहते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो bank of Japan, yes bank of Japan की बात करें तो पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी हम लोग को देखने को मिलने वाली है, ठीक है। अभी बैंक ऑफ जापान इतना तो कोई रडार के ऊपर नहीं रहता है, खास करके फेडरल रिजर्व की ओर ही पूरे मार्केट का कैमरा रहता है। थोड़ा बहुत कभी कभी बैंक ऑफ इंग्लैंड की ओर चला जाता है। बैंक ऑफ जापान की बात करें तो एक आध बार अगर मैं बात करूँ पिछले पाँच साल में एक बार सिर्फ उन्होंने थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस डिसीजन यहाँ पे लिया था, उसका इंपैक्ट हम लोग को मार्केट के ऊपर देखने को मिला था, वरना अगर देखा गया तो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस होता नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो यस IPO की तो भाई साहब बारिश है यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। Literally back to back back to back back to back IPOs आते जा रहे हैं। शायद से लग रहा है अभी दस से भी ज़्यादा IPO आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। यस मैं वापस से रिपीट करना चाहूँगा, मेन बोर्ड IPO की बात कर रहा हूँ, इसमें कोई एसएमई IPO की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। तो डेफिनेटली बहुत सारे IPO एक साथ आते हुए देखने को मिल रहे हैं एंड बुल रन है, अच्छा परफॉर्मेंस है एंड सबके जीएमपी काफ़ी हेल्दी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो डेफिनेटली IPO का भी मार्केट, प्राइमरी मार्केट भी एकदम ज़बरदस्त तरीके से हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो भारत सरकार, यस सरकार के और भी बहुत अच्छा खासा फोकस यहाँ पे रहता है। सबसे पहले रीज़न तो आपको बताइए भाई, इलेक्शन तो रहता है, तो इस चीज़ के चलते कभी भी कोई भी फैसला सरकार यहाँ पे ले लेती है, खास करके जो कमोडिटीज़ जो हमारे किचन में आप लोगों के सामान यहाँ पे मिल जाता है उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस यहाँ पे आते हुए देखने को मिल जाते हैं, बिकॉज उनके दाम उनको क्या करने, घटाने हैं, ठीक है। ये हर वक्त का इलेक्शन के पहले हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाता है। जैसे इलेक्शन खत्म हो जाता है back to the normal life सारी चीज़ें यहाँ पे हो जाती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे तो सरकार बहुत सारे बड़े बड़े अनाउंसमेंट भी यहाँ पे कर रहे हैं, नए नए पॉलिसियाँ भी लेकर आ रही है। तो जो गवर्नमेंट से रिलेटेड जो कंपनीज भी हम लोग को देखने को मिल जाती है, ठीक है, उनके ऊपर भी मार्केट का काफ़ी अच्छा खासा फोकस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट हम लोग को देखने को मिलने वाला है। देन अगर हम लोग बात करें वेनसडे के दिन, ठीक है, कैबिनेट की बैठक यहाँ पे रहेगी, उससे रिलेटेड क्या टॉपिक आउटकम निकल कर आता है, वो भी अगर कोई बहुत सीरियस टॉपिक अगर होगा तो ही उसका आउटकम निकल कर आता है, ठीक है, वरना तो जस्ट एक नॉर्मल चीज़ यहाँ पे चलती रहती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो RBI की ओर भी अभी फोकस यहाँ पे रहेगा, ठीक है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो भाई एमपीसी की बैठक में ही देखने को मिलेगा, बट जिस प्रकार से फेड ने यहाँ पे हिंट दे दिया है कि भाई साहब आने वाले नेक्स्ट ईयर में तीन रेट कट के लिए तैयार हो जाओ पचहत्तर बेसिस पॉइंट का, ठीक है, कम ज़्यादा हो सकता है, सिचुएशन के हिसाब से चीज़ें चलती है। एंड हमारी पोजीशन तो भाई फेड से तो मतलब फेड मतलब अमेरिका से तो कई गुना ज़्यादा अच्छा है। सो RBI का बयान अभी आने वाले समय में देखना, मतलब शक्तिकांता दास जी का बयान देखना, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो RBI के ऊपर भी आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। अभी देखा गया तो कोई लिक्विडिटी टाइट करने से रिलेटेड कोई तो अनाउंसमेंट तो होने तो यहाँ पे नहीं चाहिए, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे ज़रूर रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो क्रूड ऑयल, यस क्रूड की भी अगर हम बात करें पचहत्तर सत्तर के रेंज में हम लोग को क्रूड फिलहाल तो देखने को मिल रहा है।
एंड ओपेक की बात करें, ओपेक प्लस की भी बात करें, उन्होंने कोशिश तो यहाँ पे बीच में ज़रूर यहाँ पे की थी, बट फिर भी क्रूड में कोई ज़्यादा हम लोग को जंप देखने को नहीं मिला। इनफैक्ट क्रूड नीचे ही जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सबसे मेजर रीज़न यही होता है भाई कि अगर चाइना का डेटा अगर ख़राब आ जाता है तो क्रूड की हालत बहुत ख़राब हो जाती है, क्योंकि चाइना हमसे भी ज़्यादा क्रूड क्या करता है, इंपोर्ट यहाँ पे करवाता है। और चाइना का डेटा ग्लोबल लेवल पे भी क्या परफॉर्मेंस चल रहा है इसका भी एक थोड़ा बहुत अनुमान यहाँ पे बता देता है। तो ये कुछ छोटी मोटी चीज़ें रहती है, ये मार्केट में यहाँ पे चलती रहती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो एफ I S D S, ये एक कमाल का डेटा, इसके ऊपर बहुत सारे लोगों का फोकस रहने वाला है, because F I S की हम लोगों को शानदार वापसी होते हुए देखने को मिली। अभी क्या ये वापसी कंसिस्टेंसी के साथ बनी रहेगी, ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे रहने वाला है, क्योंकि जब भी जब भी रेट कट से रिलेटेड हिंट यहाँ पे मिल जाता है तब तक हम लोग को यहाँ पे क्या देखने को मिल जाता है, एफ I S की वापसी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एंड रेट कट तो हुआ नहीं है, बट येस जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि येस मार्केट इन चीज़ों को पहले ही ट्रैक करके मार्केट को बढ़ाने की कोशिश यहाँ पे करता है। क्या रेट कट हुआ है क्या, ऐसा लग रहा है कि आपको रेट कट हुआ हुआ नहीं, बट येस यही खासियत होती है दोस्तों, मार्केट पहले इन चीज़ों को पकड़कर दौड़ाना स्टार्ट यहाँ पे कर देता है। इसमें रिस्क भी रहता है, बट येस यही चीज़ें हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। डी एस की बात करें तो थोड़ा बहुत उनकी ओर से बिकवाली भी यहाँ पे चलती रहेगी, बट येस एफ I S की जो बाइंग है वो काफ़ी हेवी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है और उसी का ही नतीजा है। आप चेक भी कर सकते हो मार्केट कैसे टॉप लेवल पे चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे gold, gold का भी परफॉर्मेंस gold की तरह ही है, लगभग लगभग 64 के करीब gold हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ लॉन्ग टर्म में अगर आप इक्विटी में निवेश करके रखोगे, मतलब या फिर आप चाहो तो इंडेक्स लेवल पे भी बात करो, ई टी एफ की भी बात करो, एंड अगर आपने gold में निवेश करके रखा होगा, दैट्स इट, दोनों में आप लोगों को लॉन्ग टर्म में फ़ायदा तो मिलना ही मिलना है। ठीक है, तो ये चीज़ें हमेशा प्रूव होते हुए देखने को मिल जाती है। आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देख सकते हो gold का, लेफ्ट टू राइट आपको ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा, और हमारा nifty का भी चार्ट लेफ्ट टू राइट आपको ऊपर ही जाते हुए देखने को मिलेगा। बीच बीच में ऑब्स्टिकल जरूर आएंगे, गिरावट आएंगे, ऐसा लगेगा कि खत्म हो गया, ऐसा कुछ खत्म बितम नहीं होता है, ये काफ़ी स्ट्रांग हम लोग को चीज़ें देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो doller index, ठीक है, तो doller index अगर हंड्रेड के नीचे चला जाएगा कि नहीं, बहुत से लोग पूछ रहे हैं, तो उसके लिए तो भाई रेट कट जब स्टार्ट यहाँ पे हो जाएगा तब आप होप यहाँ पे रख सकते हो, और अगर हो जाता है तो डेफिनेटली मार्केट के लिए काफ़ी अच्छा पॉइंट हम लोग को देखने को मिल जाता है। देन अगर हम लोग बॉन्ड मार्केट की भी बात करें तो आप यील्ड देख सकते हो चार परसेंट के नीचे हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली ये जितना कमज़ोर होगा उतना ही हमारे इक्विटी मार्केट के लिए काफ़ी अच्छी खबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो जब से एफ ओ एम सी की बैठक हुई थी और पॉवेल जी के जो शब्द सामने आए थे मार्केट के, उसके बाद से लेके अभी तक अगर हम लोग देखेंगे बॉन्ड मार्केट में काफ़ी हम लोग को दबाव देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड डेफिनेटली ये दबाव ऐसा ही कंटिन्यू रहना चाहिए, तभी तो जाके हम लोगों को बड़ा पैसा इक्विटी मार्केट में शिफ्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो चलिए मतलब थोड़ा बहुत तो हम लोग खुशी की खबर यहाँ पे देख सकते हैं। खुशी की मतलब क्या है कि 83 के कई गुना ऊपर हमारा जो रुपी यहाँ पे चला गया था, अभी वो वापस 83 के एकदम बॉर्डर पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो क्या 83 को तोड़कर नीचे आएगा 82 के रेंज में, ये एक देखने वाली बात यहाँ पे जरूर होगी। बट वैसे देखा गया तो डॉलर ही ज़्यादा अप्रिशिएट होता है। साल भर का भी परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे या फिर पाँच साल का डेटा देखोगे तो बाप रे बाप, डॉलर देखिए कितना ऊपर जा चुका है और हमारा रुपी यहाँ पे लगातार गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो टेम्पररी बेस की बात करें तो चलिए ठीक है, थोड़ा बहुत तो हम लोगों का जो रुपये थोड़ा बहुत तो स्ट्रांग होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे भाई साहब तो ऑप्शन चेन। तो दोस्तों ऑप्शन चेन में एक ज़बरदस्त चीज़ ऑब्जर्वेशन में यहाँ पे आ रही है कि देखिए होल नंबर हमेशा ज़बरदस्त लेवल रहता है रेसिस्टेंस के लिए, जो कि इक्कीस पाँच सौ यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट जरूर होगा। बट वहाँ पे भी अगर हम लोग देखेंगे दोस्तों लेवल्स तो बने हुए हैं, मतलब रेसिस्टेंस लगाने की कोशिश तो कर रहे हैं, बट येस कॉन्फिडेंस नज़र नहीं आ रहा है। मतलब जिस प्रकार से बुल ने यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखा रहा है, बेयर वाले मतलब कॉन्फिडेंस के साथ इतने नज़र यहाँ पे नहीं आ रहे। मतलब ईजिली अगर मार्केट में और एक दो खबर अगर अच्छी मिल जाती है तो इक्कीस पाँच सौ को भी तोड़कर मार्केट उसके ऊपर भी क्लोजिंग दिखा सकता है। इस प्रकार का नज़ारा फिलहाल तो हम लोग को मार्केट में देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो पूरी तरीके से हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं जो मार्केट अभी हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, किसके पक्ष में हम लोग को देखने को मिल रहा है? यस, बुल के पक्ष में हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है और बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस उनका यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ठीक है, हम लोग प्रे करेंगे कि भाई मार्केट ऐसा ही चले करके, ठीक है। सो आशा करता हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।